अली बाग में अपने बच्पन की साधी नताशा दलाल से शादी करने के बाद वरुन धवन अब अपने दुलहनिया को लेकर मुंबई लॉट आए हैं इस दुरान दोनों एक बार फिर पापराजी के कैमरास में कैद हुए इस कपल को मंजवा भी जेटी के पास स्पोर्ट किया गया और दोनों अपने साजों समान और रिष्टदारों के साथ नजर आए इस पूरे रास्ते में वरुन अपनी वाइफ नताशा का हाथ था में दिखे और उन्होंने पत्नी का हाथ पकड़ते हुए उन्हें वाटर जेट पर भी बिठाया और दोनोंने जेट पर से पैपराजी को हाथ लाते हुए रिस्पॉंड भी किया हाला कि अब जब शादी करके वरुन अताशा मुंबई आ ही गए हैं तो अब क्या है इनके आगे के प्लान्स क्या ये कपल अपना हनीमून प्लान कर रहा है या फिर अभी अपनी रिसेप्शन की तयारी करेंगे जिसमें बॉलिवुट के सबी स्टार्स शिरकत करेंगे तो आपको बता दें कि ताजा रिपोर्ट के मताबिक पहले ऐसी खबरी थी कि शादी के बाद वरुन और नताशा अपना वेडिंग रिसेप्शन ओगनाईस करेंगे खबरे थी कि दो फरवरी को ये कपल अपना रिसेप्शन देने वाला है मगर अब वरुन के चाचा और राक्टर अनिल धवन इस बात से साफ इंकार कर दिया है कि दो तारिक को रिसेप्शन नहीं किया जा रहा है यानि रिसेप्शन फिलाल नहीं हो रहा है बट वी आर शोर कि लेट ही सही मगर वरुन अपने बॉलिवोड के दोस्तों को रिसेप्शन में जरूर नियौता देंगे तो फिर क्या अब ये कबल हनीमून की प्लानिंग करेगा? पहले कहा जा रहा था कि वरुन अताजा हनीमून पर नहीं जाएंगे क्योंकि वरुन को अपनी अपकमिंग फिल्मों की शूटिंग में जुटना है मगर अप कहा जा रहा है कि दोनों टर्की में अपना हनीमून मनाने के लिए तैयार है मीडिया रिपर्स के मुदाविक दोनों इस्तानबुल के सिरागन पालिस में स्टे करेंगे ये दुनिया के सबसे खुबसूरत और लक्जीरियस रिजॉर्ट्स में से एक है और यहाँ पहले भी कई सेलिब्रिटी स्टेज करने जा चुके है समुद्र के किनारे बना ये होटल अपनी खुबसूरती और बहतरी लक्जीरी के लिए पूरी दुनिया में मशूर है खेर अब वरु नताशा का शादी के बाद हानीमोन का प्लान है या फिर रिसेप्शन देने का इसको लेकर पक्के तोर पर तभी कुछ कहा जा सकता है जब ये कपल खुद अपना एक बयान चारी करे बॉलिवूट की लेटेस न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूट को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फोरमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं